Hello everyone, this is Sumit Kumar and I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छा मैथमेटिक्स कर रहे होंगे और क्यों ना करें, कहीं ना कहीं आपके अंदर वो जोश और जुनून कूट कूट के भरा है जो एक मैथमेटिशियन के अंदर होना चाहिए। तो चलिए उस जर्नी को आगे बढ़ाते हैं और इस क्वेश्चन के थ्रू से उस जोश और जुनून में और एक मजबूती डालते हैं ताकि मैथ करने में और मज़ा आए और कुछ नए कॉन्सेप्ट इस क्वेश्चन से हम लोग सीख पाए। तो ये जो क्वेश्चन है पार्टिकुलरली limsup और लिमिम पे बेस्ड क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में बहुत आते हैं, चाहे आप जो भी एग्जाम देना चाह रहे हो, आने वाला TIFR हो, आपका इनफैक्ट IITJAM का एग्जाम हो, वहाँ भी limsup लिमिम के क्वेश्चंस रहते हैं और CSIR NET में, TIFR में तो गेट में रहता ही है, है ना। तो चलिए देखते हैं कि पहले क्वेश्चन क्या है। ये जो क्वेश्चन है एक्चुअली नेट का क्वेश्चन है, 2023 इस बार जो जून में हुआ था और बहुत लोगों ने क्वेश्चन को पूछा है, ठीक है। तो क्या क्वेश्चन पहले देखते हैं। एक्सन एक positive sequence of real number है, मतलब एक्सन जो है वो पॉजिटिव रियल नंबर है और उसकी हेल्प से आपने एक सीक्वेंस डिफाइन कर रखा है sigma n which is nothing but sum of first n terms divided by n, this called the arithmetic mean of the first n uh, sequences. Then which of the following are true? The, if limsup of xn is L and xn is decreasing, then limsup of sigma n is equal to L. ठीक है। सेकंड, अगर limsup L if and only if limsup of sigma n is equal to L, and uh, third option, if limsup of n xn by xn plus 1 minus 1 is less than 1, then series is divergent. Second, if limsup of this is less than L, then series is convergent. एक जगह मेरे से शायद गलती हो गई, एक जगह कन्वर्जेंट होगा और एक जगह डाइवर्जेंट होगा, ठीक है। दोनों ऑप्शन कैसे सेम हो जाएगा? ओके, सो दस सो क्वेश्चन पहले समझिए क्या है। Question you should understand first. Question क्या है, आपके पास एक sequence of positive real number दिया गया है, उसकी हेल्प से आपने दूसरा सीक्वेंस डिफाइन करा sigma n one upon n x one plus x two plus one upon x n, and then you are looking for, आप आपका एक नेचुरल सा क्वेश्चन आ रहा है कि अगर limsup हमें इसके एक्सन के पता है तो क्या सिग्मा एन का limsup के बारे में कुछ बता सकते हैं। That's the question, limsup of x n equal to n. और एक्स्ट्रा कंडीशन दे दिया कि एक्सएन is decreasing, क्या हो रहा है, एक्सएन अपना डिक्रीजिंग हो रहा है, तो उस उस केस में क्या बता सकते हैं इसके बारे में। सेकंड, क्या दोनों का limsup बराबर होगा, limsup of xn and limsup of sigma n दोनों का दोनों बराबर होगा। थर्ड नंबर, अगर limsup ऑफ ये n xn by xn plus one minus one अगर एक से छोटा है तो क्या सीरीज कन्वर्जेंट होगा या डाइवर्जेंट होगा, ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये जो दो पार्ट हैं, ये तीन थर्ड और फोर्थ, ये तो डायरेक्ट थ्योरम पे बेस्ड है, बट पहले दोनों पे हम लोग चर्चा करते हैं कि कैसे क्वेश्चंस को हम लोग अप्रोच करें। और जनरली ट्रस्ट मी बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसमें दिक्कत होता है, तो I always start how to approach, कैसे हम लोग सोचें इस टाइप के क्वेश्चंस को, हमारा थॉट प्रोसेस क्या होना चाहिए। ओके, तो चलिए पहले देखते हैं हम लोग को सोचना कैसे है।
पहली बात, limsup ऑफ अ सीक्वेंस क्या होता है ये हमें क्लियर होना चाहिए। कोई आपको सीक्वेंस दे दे दुनिया में कि भैया ये लो सीक्वेंस है, रियल सीक्वेंस है, इसका limsup बताओ। पहला काम तो ये क्लियर होना चाहिए कि limsup क्या होता है। limsup किस चिड़िया का नाम है ये पता होना चाहिए, और लिमिफ किस सीक्वेंस का नाम है ये पता होना चाहिए। ये दो चीजें अगर हम लोग को समझ में आ गई तो 90% क्वेश्चन आपका यहाँ पे बन गया, क्योंकि क्वेश्चन उसी पे बेस्ड है, ठीक है। और सीक्वेंस के कन्वर्जेंस में limsup ऑफ लिमिफ का क्या योगदान होता है, किस कंडीशन पे हम ये बता सकते हैं कि अगर ऐसा हुआ तो सीक्वेंस कन्वर्जेंट हो जाएगा, और अगर सीक्वेंस कन्वर्जेंट हो रहा है तो limsup में ये रिलेशन होगा। ये दो चीजें भाई साहब, है ना। तो ये दो चीज तो हमें पता होनी चाहिए। साथ ही साथ ये जो सीक्वेंस है इसके बेसिस पे जो लिमिट मेरी निकलेगी सीक्वेंस की, ये क्या रिलेशंस होगा, ठीक है। ये तीनों चीजें। तो सीक्वेंस होता है, सीक्वेंस का अपना एक सबसीक्वेंस होता है, बहुत सारे सबसीक्वेंस होते हैं, उसके लिमिट्स होते हैं जिसको सबसीक्वेंशियल लिमिट्स बोलते हैं, सो एंड सो फोर्थ, उसका कलेक्शन, और वही से हम लोग limsup ऑफ लिमिट डिफाइन करते हैं। तो ये मैं आपको रीडिंग एक्सरसाइज देता हूँ, उसको आप पढ़ लेना पहले क्या होता है नहीं होता है, क्योंकि ये डेफिनेशन अगर आपको क्लियर नहीं रहेगी तो भाई साहब कुछ नहीं होने वाला है, फिर कोई कुछ भी हो जाए, ठीक है। So reading exercise, what is a limsup, what is a liminf, और ये कैसे डिफाइंड होता है, ये दो चीजें आपकी पहली बातें क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। इसके बाद अगर आपने ये दो चीज क्लियर कर लिया तब हम लोग आते हैं क्वेश्चंस पे। पहली बात, अगर कोई सीक्वेंस है उसके limsup और लिमिफ अगर बराबर हो जाते हैं तो सीक्वेंस हमारा कन्वर्जेंट हो जाता है, ठीक है। तो एक दो चीज आप इस सीक्वेंस से गौर कीजिए, आप एक दो चीजें रिकॉल कीजिए। देखिए, आपने देखा होगा कॉची फर्स्ट थ्योरम टाइप का चीज कि अगर सीक्वेंस कन्वर्जेंट होता है तो जो इसका अर्थमेटिक मीन वाला जो सीक्वेंस होता है दिस, ये भी कन्वर्ज करता है एक्स में। इसी को उसने यहाँ पर सिग्मा एन डिफाइन कर रखा है, करेक्ट है ना। लेकिन ये कन्वर्जेंट होता है तो if it is convergent then this convergent to this, that means sequence convergent होने से limsup x के बराबर हो गया, तो इसका भी limsup x के बराबर हो जाएगा, क्योंकि सीक्वेंस अगर कन्वर्जेंट है तो limsup लिमिफ बराबर हो जाते हैं। ये केस, ये तब, लेकिन यहाँ पर कुछ नहीं बोला है, कन्वर्जेंट है नहीं है, नहीं कुछ बोला है। अब क्वेश्चन यहाँ पे ट्विस्ट होगा, लेकिन फर्स्ट ऑप्शन को अगर आप थोड़ा गौर से देखेंगे, गौर से थोड़ा सा उसको गौर से देखिए, समझने का कोशिश कीजिए, what is the first option. First option में आपको बोल रखा है कि limsup जो है सीक्वेंस का वो एल है, फिर सीक्वेंस आपका डिक्रीजिंग है। चलो भाई साहब, दिस इज डिक्रीजिंग सीक्वेंस।
सीक्वेंस डिक्रीजिंग का कहने का मतलब हो गया कि घटता, जैसे जैसे आप बढ़ते जाओगे सीक्वेंस का वैल्यू घटता जाएगा। लेकिन चूंकि आपने पॉजिटिव दे रखा है तो जो भी वैल्यू होगी वो जीरो से बड़ी होगी। तो सीक्वेंस एक मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग सीक्वेंस है और इट इज बाउंडेड बिलो। एक मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग सीक्वेंस है and it is bounded below. देखो सीक्वेंस आपको दे रखा है पॉजिटिव, तो सीक्वेंस तो पॉजिटिव होगा लेकिन घट रहा है, इट्स कीप डिक्रीजिंग। तो डिक्रीजिंग होते होते वो जीरो को तो क्रॉस नहीं कर सकता ना, तो जीरो इसका लोअर बाउंड है, इस सीक्वेंस का जीरो एक लोअर बाउंड है, तो सीक्वेंसेस इज बाउंडेड बिलो। तो आपने एक थ्योरम पढ़ा होगा, अगर कोई मोनोटोन सीक्वेंस है, डिक्रीजिंग है, बाउंडेड बिलो है, तो वो कन्वर्जेंट होता है। मोनोटोन इंक्रीजिंग सीक्वेंस है, बाउंडेड अबव है, तो वो कन्वर्जेंट होता है। ये मोनोटोन सीक्वेंस का कुछ प्रॉपर्टीज होता है, ठीक है। उस बेसिस पे ये सीक्वेंस आपका कन्वर्जेंट हो गया, तो सीक्वेंस अपना कन्वर्जेंट, तो सीक्वेंस कन्वर्ज कर गया। ये थ्योरम पे decreasing and bounded below convergent. अब जैसे ही कन्वर्जेंट हुआ, लेकिन आपने limsup दे रखा है तो कन्वर्ज करेगा, पता नहीं कहाँ कन्वर्ज करेगा, कहीं कन्वर्ज करेगा कोई रियल नंबर पे, और वो रियल नंबर नॉन नेगेटिव होगी, ठीक है। ये x की क्या प्रॉपर्टीज होगी, क्योंकि सीक्वेंस नॉन नेगेटिव है तो ये x नॉन नेगेटिव होगा। क्यों होगा ये सोचना है भाई, छोड़ के नहीं भागना है कोई भी चीज। कब तक भागोगे? नहीं भागना, दुनिया में हो तो मत भागो, ठीक है। तो x is non negative, why इसका आंसर देना है, ठीक है। अच्छा, मैं बहुत सारे क्वेश्चंस मैं अभी आजकल देख रहा था, जो मैंने दो साल पहले क्वेश्चन दिए थे, जो वीडियोस यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, उसके जो मैंने कुछ क्वेश्चन पूछे थे, बहुत सारे स्टूडेंट उसके आंसर अभी भेज रहे हैं, जो अभी भी ट्राई कर रहे हैं। बहुत अच्छा लगता है आप लोग उसको करके भेज रहे हैं, और किसी का रिप्लाई भी मैं देख रहा हूँ, किसी के क्वेश्चंस का मैं जब मुझे समय मिलता है मैं रिप्लाई भी कर देता हूँ। तो ऐसे ही करना है, है ना। सीखने की कोई उम्र नहीं होती, आप किसी भी पड़ाव में हैं, चाहे आप अभी बैचलर में हो, पोस्ट ग्रेजुएशन में हो, या किसी कारणवश आपकी पढ़ाई छूट गई हो, आप जॉब कर रहे हैं, लेकिन अब एक मन है, अब एक जोश है, जुनून है आगे बढ़ने का, तो छोड़ना नहीं है, कभी नहीं छोड़ना है। उसमें लगता है कि कुछ कॉन्सेप्ट ये सारी चीज़ों की ज़रूरत है, तो यहाँ रेगुलर बैचेस चलते हैं, यू आर मोस्ट वेलकम. आइए जुड़िए और मैथ को खूब मजे से एंजॉय कीजिए, ठीक है। इसको एंजॉय करना है, why x is non negative सोचना है। अब आ जाते हैं यहाँ पे, तो ये अपना आ गया। लेकिन अब सीक्वेंस जब कन्वर्जेंट हो गया तो हमें पता है सीक्वेंस जब कन्वर्जेंट होता है तो भाई साहब limsup भी यही होगी, लिमिम भी यही होगी, सब कुछ यही होगी। और हमें दे रखा है limsup इसने एल, तो इसका मतलब चूंकि सीक्वेंस कन्वर्जेंट है तो सीक्वेंस कहाँ कन्वर्ज किया, एक्सएन कन्वर्ज कर गया एल पे। limsup इसने एल दे रखा है, चूंकि सीक्वेंस कन्वर्जेंट है तो limsup लिमिम सेम हो गया। और जैसे ये हो गया तो कॉची फर्स्ट थ्योरम हम लोग लगा देंगे। कॉची फर्स्ट थ्योरम से क्या आता है कि सिग्मा एन अपना कन्वर्जेंट हो गया, तो जो सिग्मा एन है ये एक्स एन अपॉन एन, ये कन्वर्ज कर गया एल पे। सीक्वेंस जैसे ही कन्वर्जेंट हुआ तो इसकी limsup भी एल और लिमिम भी यही एल, डन। तो पहला ऑप्शन ये ट्रू हो गया, देख लीजिए।
देख लीजिए, डन। आराम से, कोई हड़बड़ी नहीं, रिलैक्स, ठंडे दिमाग से अपना सबको सोचना है कि कैसे क्वेश्चंस को अप्रोच करना है। तो पहले सोचना है कि कैसे जाना है, कैसे थॉट डालना है, क्या प्रोसेस होना चाहिए, कैसे। तो बेसिक चीज इन्वॉल्व हुआ डिक्रीजिंग एक मोनोटोन। अगर ये वर्ड डिक्रीजिंग नहीं होता तो वो हम नहीं बता पाते, ये भी ध्यान देना है। तो मैं आपको एक एक्सरसाइज दे रहा हूँ, look for a counter example जहाँ सीक्वेंस डिक्रीजिंग नहीं है, तो क्या ये चीज बराबर होगा। बहुत सारे काउंटर एग्जाम्पल है, एक सेकंड का आंसर है, मैं दे सकता हूँ, बट स्टिल मैं चाहता हूँ कि आप सोचें पहले, ठीक है। सेकंड में बोला है कि limsup अगर एल है तो क्या limsup ऑफ सिग्मा एन भी एल होगा। अब देख लीजिए जो मैंने पूछा था वही यहाँ पे लिखा हुआ है, कोई जरूरी नहीं है। आप एग्जाम्पल खोज सकते हैं, जैसे एक सीक्वेंस ले लिया अल्टरनेट वन टू वाला टाइप का, और उसका आप अर्थमेटिक मीन देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा किस टाइप का आ रहा है, है ना। इवन टर्म्स पे आ, अपना टू डिफाइन कीजिए, ऑड टर्म्स पे वन डिफाइन कीजिए, and then look for a sequence, आपको मिल जाएगा this is false, this statement is false, ठीक है। सो इसके लिए मैं बस हिंट दे रहा हूं आपको, लुक फॉर दिस, ठीक है। आपको मैं एक सीक्वेंस दे दे रहा हूं xn, look at this, if n is odd, क्योंकि यहाँ पे आप कुछ नहीं बोला है मोनोटोन है कि नहीं, just positive, look at this. On that case I am I am asking what is sigma two n, sigma two n क्या आएगा, one by two n, even term पूरा अब फर्स्ट एन टर्म तक, पहला इवन टर्म्स अपने टू, तो ये टू टाइम्स एन, आधे इवन होंगे आधे ऑड होंगे, उसमें से यहाँ से एन आ गया, वन वन अपना ऐड होगा, so this is three n by two n, it's three by two, it's three by two. Even terms पे जो मेरा सीक्वेंस है ये थ्री बाई टू आएगा, ये आया। अब यहाँ पे देख लो आप जो limsup आ रहा है इसका, the limsup of the sequence of this is two. What is the limsup of sigma n? What is the limsup of sigma n? Think about it. Answer हमने दे दिया है, ओके, आंसर हमने आपको बता दिया है, सोचिए इसके बारे में क्या आएगा, ठीक है। यू हैव टू थिंक क्या आएगा इसका आंसर, आराम से सोचिएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। So this is not equal, this is not equal, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, मतलब मैं कितना एग्जाम्पल दूं आपको, दे दूंगा बोर्ड भर जाएगा, बट आपको सोचना है, थिंक करना है कि कैसे, क्या चीज गिवन है, क्या चीज मिसिंग है। You have to analyse that and you should look for example, okay. पहले क्या था कि डिक्रीजिंग था, डिक्रीजिंग लेते सीक्वेंस कुछ कन्वर्जेंट ले लेते तब तो आंसर था। So we have to look for non convergent sequence, और उसमें भी डिक्रीजिंग नहीं होना चाहिए। ओके वेल, ठीक है।
अब नेक्स्ट जो बातचीत हो रही है वो कॉन्सेप्ट है इस पे। अगर इसका थोड़ा बहुत आपने नाम देखा होगा कहीं, कभी ना कभी ये सब चीजें आपने देखी होगी सीरीज कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट पे, कि ये अगर एक से छोटा हो तो कैसा आता है। तो इसको राबी टेस्ट भी कभी-कभी लोग बोलते हैं। राबी टेस्ट स्टैंडर्ड थ्योरम है, स्टैंडर्ड थ्योरम है ये कि अगर ये ऐसा हुआ तो सीरीज डाइवर्जेंट हो जाता है, सीरीज जो होता है वो अपना डाइवर्जेंट हो जाता है। सुन रहे हैं मेरी बात एवरीवन? इस तरीके से आप इस पे अपना इमेजिन कर सकते हो, ठीक है। Lim sup of n upon x n by x n plus one minus one. जैसे कि ये बोल रहा है कि कन्वर्जेंट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। कन्वर्जेंट होने के लिए आप आराम से एग्जांपल देख सकते हो। जैसे एक्स एन आप ले लो, constant equal to x n equal to one उठा लो, constant sequence x n equal to one उठा लिया। Look at the constant sequence x n equal to one, देख लो x n equal to one आप जैसे ही लोगे पॉजिटिव सीक्वेंस है, ये वन अपॉन वन ये आ गया, वन माइनस वन ये जीरो, ये फुल थिंग जीरो हो गया, कांस्टेंट सीक्वेंस। तो ये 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 जो टर्म आया ये पूरा का पूरा आपका जीरो आ गया x n equal to one के लिए। और जैसे ये वन जीरो आया तो ये कांस्टेंट सीक्वेंस कन्वर्जेंट, तो इसका लिमसुप लिमिम सब के सब जीरो और सब जीरो लेस देन वन, बट ये सीरीज जो आएगा एक्स एन का, x n equal to one का, वो डाइवर्जेंट आएगा आपका, करेक्ट। तो कन्वर्जेंट होगा नॉट नेसेसरी, ठीक है। और इनफैक्ट मैं आपको इसका प्रूफ दे रहा हूँ why this is true. It's read this Rabi test, it's a very famous theorem and you can prove it. I mean in fact it is given in any standard book, you should go ahead. या आपको लगता है कि ये नहीं सर, ये कभी कभी कन्वर्जेंट भी हो सकता है for certain x n, you are most welcome, look for certain examples, ठीक है। राबी टेस्ट में जो वहां पर लिमिट दिया हुआ है कि limit of this sequence is less than one, limsup है यहाँ पर। आपको लग रहा है कि नहीं सर यहाँ पे कुछ मिसिंग है, ये हमेशा डाइवर्जेंट नहीं भी हो सकता है। आई हैव सम एग्जाम्पल जहाँ पे ये सारी चीजें हो रही है और सीक्वेंस मेरा कन्वर्जेंट है। Okay, go ahead, find example and tell me the answer. तो ये मैं आपको एक्सरसाइज दे रहा हूँ, ठीक है ना, मैं इसका आंसर आपको अभी गलत बता रहा हूँ ना सही बता रहा हूँ, ये मैं आपकी बुद्धि पे छोड़ रहा हूँ। इसको सोचो, समझो और प्रूफ करो। So I am suggesting if you think this is proof, prove it. If you think this is wrong, look for counter example, जैसे मैंने यहाँ बताया आपको, think about it. So this is exercise, बड़ा इंटरेस्टिंग है, है ना, इसी बहाने कुछ आप चीजें सीखोगे। देखो इंपॉर्टेंट सीखना है, ओके, समझे बात, इंपॉर्टेंट सीखना है, समझना है गणित को। ये क्वेश्चन आता जाता रहेगा, ओके, ये क्वेश्चन आया, कल जाके कुछ और क्वेश्चन आएगा, तो यही नहीं कि केवल इसको टिक मार के चले गए, कोई फायदा नहीं है इससे। समझो क्या कॉन्सेप्ट यहाँ इन्वॉल्व है और आपका क्या कमी है, इसको आप कैसे सुधार कर सकते हो और कैसे अप्रोच कर सकते हो आने वाले क्वेश्चंस में, और अपने थॉट प्रोसेस को कैसे और डेवलप कर सकते हो। वो एटीट्यूड होना चाहिए आपके अंदर। वो एटीट्यूड हो गया तो ट्रस्ट मी, आगे कभी भी पीछे मुड़ के आपको देखने की जरूरत नहीं होगी, मस्ती से चलते रहोगे। कभी फेल भी किए ना लाइफ में, आपको पता है कि आने वाले दिनों में मेरा अच्छा होगा, क्योंकि आपका अप्रोच, आपका रास्ता, आपका मेहनत, आपका दिशा, ये सारी चीजें सही है।
और जब सारी चीज़ें सही होती हैं तो गलत होना, फेल होना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। ऊपर वाले को भी हार के इसका मदद करना पड़ता है। तो थोड़ा सा हिम्मत रखो, पेशेंस रखो। माना कुछ गलतियां आपने करी होंगी पीछे, नहीं मेहनत करा होगा, अभी मौका है, अच्छे से करो, देखना सब अच्छा होगा, ठीक है। बाकी कोई ज़रूरत हो आप मेल कर सकते हो Noble Forum 05 पे at the rate Gmail dot com. हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक एंजॉय करो और ये जो एक्सरसाइज है इसको देखो और जो कॉन्सेप्ट यहाँ इन्वॉल्व हुए हैं उसको समझने की कोशिश करो और बनाओ, ठीक है। जो हमने limsup और लिमूप से रिलेटेड बात आपको बताई है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ध्यान रखो अपना।